तो आज का Monday night raw का शो काफ़ी ज़्यादा कमाल का शो था, क्योंकि आज अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप्स के लिए मैच भी ऑफिशियल हो चुका है Wrestlemania 40 के लिए, और चैड गेबल का तो भाई पूरा सपना ही टूट चुका है। तो पूरे शो पर क्या हुआ आइए इस वीडियो में जानते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी नए बंदे आए हैं चैनल पर, फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
अबे साले।
I mean video like करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले आज के Monday night raw की स्टार्टिंग करते हैं the Scottish warrior Drew McIntyre. तो Drew McIntyre आते ही यहाँ पर Seth Rollins के ऊपर शॉट्स लेना शुरू कर देते हैं कि भाई वो बंदा दो दो मैचेस में है Wrestlemania 40 के अंदर, एक तो टैग टीम मैच में और दूसरा मेरे साथ होने वाला है वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के लिए। एंड यहाँ पर वो रॉक का नाम भी ड्रॉप करते हैं। तो Drew McIntyre अपनी ट्रैश टॉक को कंटिन्यू कर ही रहे थे कि भाई वहां पर Seth Rollins का थीम सॉन्ग प्ले होता है। तो Seth Rollins ने यहाँ पर आते आते बोल रहे थे कि भाई अपना मुंह बंद कर ले यहीं पर, तुमने मुझे क्लेमोर किक मारी थी लास्ट Monday night raw के ऊपर, एंड मैं चाहता हूं कि तुम मुझे फिर से एक बार क्लेमोर किक मारो। एंड उसके बाद फिर वो ट्रोल करने लग गए Drew McIntyre को कि भाई तुम फेस पर तो नहीं मार सकते, तुम पीछे से ही अटैक करोगे। तो यहाँ पर Seth Rollins घूम जाते हैं कि भाई ले मार ले मुझे। तो यहाँ पर Drew McIntyre ने कहा Seth Rollins को कि मैं तुम्हें एक एडवाइस देता हूँ कि तुम मुझे बोल रहे थे ना पहले कि तुम ब्लड लाइन से आगे बढ़ जाओ, तो मैं तुम्हें एडवाइस देता हूँ कि तुम ब्लड लाइन का पीछा छोड़ दो एंड तुम हमारे दोनों के मैच के ऊपर फोकस करो। तो यहाँ पर Seth Rollins ने एक बार फिर से शॉट लिया Drew McIntyre के ऊपर कि तुम ब्लड लाइन को ज्वाइन करने वाले हो, मुझे सब पता है, क्योंकि तुमने Cody Rhodes को हराया था ब्लड लाइन की हेल्प से, उसके बाद तुमने Jey Uso को हराया था वो भी ब्लड लाइन की हेल्प से, और मुझे पता है तुम जो हमारा मैच होने वाला है Wrestlemania 40 के अंदर, उसके अंदर भी तुम ब्लड लाइन की हेल्प लेने वाले हो ताकि तुम ये चैंपियनशिप को जीत सको। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला क्योंकि मैं नाइट वन पर ही पूरी ब्लड लाइन को खत्म कर दूंगा। तो यहाँ पर Seth Rollins ने कहा कि मैं तुम्हारे ऊपर अटेंशन इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि भाई तुम्हारे से ऊपर भी मेरी लिस्ट में बंदे हैं जैसे कि Roman Reigns and the Rock, and तुम्हारा जो नाम है इस लिस्ट के अंदर काफी नीचे है। तो यहाँ पर भाई Drew McIntyre जो है वो गुस्सा होकर यहाँ से रिंग से चले जाते हैं। इसके बाद हमें Liv Morgan versus Becky Lynch का एक सिंगल मैच देखने को मिलता है। इस मैच के अंदर वही रिंग साइड के ऊपर एक पावर बॉम्ब भी जड़ दिया था लिव मॉर्गन ने बैकी लिंच के ऊपर। तो इस मैच का रिजल्ट यहाँ पर मैन हैंडल स्लैम से होता है, बैकी लिंच इस मैच के अंदर विक्ट्री कर लेती हैं। तो इस मैच के बाद यहाँ पर हमें मामी भी देखने को मिलती है। तो मामी रिंग के अंदर आके बैकी लिंच को बधाई देती है इस मैच के लिए कि तुमने लिव मॉर्गन को हरा दिया है, एंड वो अपने Wrestlemania 40 के मैच को थोड़ा सा हाइप भी करती है। तो यहाँ पर बैकी लिंच बोलती है कि मैं तुम्हें प्रूव करके दिखाऊंगी Wrestlemania 40 के अंदर कि मैं कितनी ज्यादा ग्रेट सुपरस्टार हूँ। नेक्स्ट हमें एडम पियर्स और निक ऑल्डिस की एक अनाउंसमेंट सुनने को मिलती है, जो कि अनाउंस करते हैं अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप्स के लिए सिक्स पैक लैडर मैच को। एंड यहाँ पर डेमियन प्रीस्ट और फिन बैलर को अपनी चैंपियनशिप्स को डिफेंड करना पड़ेगा एक लैडर मैच के अंदर। एंड भाई इसके बाद हमें बहुत तगड़ा वाला सेगमेंट देखने को मिलता है जो कि था Cody Rhodes का सेगमेंट। तो यहाँ पर Michael Cole के साथ इंटरव्यू थी Cody Rhodes की। तो Michael Cole सबसे पहले तो यहाँ पर welcome करते हैं Cody Rhodes को, एंड वो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं रॉक से कि भाई रॉक बन चुका है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मेंबर। तो इसके ऊपर Cody Rhodes बोलते हैं कि भाई मुझे बहुत मजा आया अपने बॉस को थप्पड़ मारने पर। Then यहाँ पर Michael Cole बोलते हैं Cody Rhodes को कि तुम्हारा ऑलरेडी नाइट टू पर एक बहुत बड़ा मैच है जो कि Roman reigns के साथ होने वाला है उसकी चैंपियनशिप के लिए, लेकिन उसके बावजूद भी तुमने नाइट वन के लिए एक टैग टीम मैच को क्यों एक्सेप्ट किया है? तो यहाँ पर जो Cody Rhodes इसका जवाब देते हैं कि थिंग्स काफी ज्यादा चेंज हो चुकी हैं, Jey Uso भी पहले मेरे खिलाफ हुआ करता था एंड अब उससे मेरी काफी ज्यादा अच्छी दोस्ती हो गई है। इससे पहले Seth Rollins के साथ भी मेरे काफी ज्यादा पंगे रहे हैं एंड उनके साथ भी अभी मेरी दोस्ती है काफी अच्छी वाली। एंड यहाँ पर वो ट्रिपल एच का नाम भी ड्रॉप करते हैं कि मैंने उसका जो थ्रोन है वो उसको तोड़ा था, लेकिन मेरे फिर भी अच्छे रिलेशन है ट्रिपल एच के साथ। यहाँ पर Cody Rhodes बोलते हैं कि ये जो मेरी स्टोरी है ये सिर्फ मेरी नहीं है, ये उन सभी लोगों की है जो यहाँ पर देख रहे हैं।
तो यहाँ
और यहाँ पर Cody Rhodes भाई इतना ज्यादा इमोशनल हो गए थे बात करते हुए कि यहाँ पर Cody Rhodes ने कहा कि मैं ये टाइटल अपने फादर को तो नहीं दे सकता।
और
भाई लिटरली यार लिटरली यार यहाँ पर जो Cody Rhodes है ना वो रोने लग गए थे यार। मैं तो भाई अब सच में बोल रहा हूँ यार कि भाई ये बंदा डिजर्व करता है Wrestlemania 40 के अंदर एज चैंपियन वॉकआउट करे। तो यहाँ पर वो Roman reigns की बात को बोलते हैं कि Roman reigns ने कहा था कि जो हमारी जो ब्लड लाइन का एरा है third inning of the bottom है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
वो
Cody Rhodes ने यहाँ पर कहा कि we are in the last inning, मतलब कि यहाँ पर ट्राइबल चीफ का जो एरा है वो एंड होगा Wrestlemania 40 के अंदर। एंड यहाँ पर Cody Rhodes ने Michael Cole को बोला Finish The Story. और भाई मैं आपको सच बता रहा हूँ यार, ये सेगमेंट इतना ज्यादा बढ़िया सेगमेंट था ना, मुझे ये पर्सनली काफी ज्यादा अच्छा सेगमेंट लगा। देन इसके बाद हमें Jey Uso आते हुए देखते हैं रिंग के अंदर। Jey Uso यहाँ पर बहुत ज्यादा भड़के हुए थे जिमी ऊसो के ऊपर। तो यहाँ पर Jey Uso ने बोला कि भाई मैं Monday night raw पर इसलिए आया था ताकि मैं ब्लड लाइन से दूर रह सकूं, अपने भाई से दूर रह सकूं और साथ ही साथ मैं एक नई शुरुआत कर सकूं।
अपने
लेकिन जो जिमी ऊसो है मेरा बड़ा भाई है, वो मेरे से मेरे हर मौके को छीन रहा है। तो यहाँ पर Jey Uso जो है वो मैच की डिमांड करते हैं कि Jey Uso versus Jimmy Uso, brother versus brother, Uce versus Uce, blood versus blood match जो कि Wrestlemania 40 के अंदर होगा। और यहाँ पर Jey Uso ने बोला जिमी ऊसो को कि भाई मेरा ये चैलेंज को एक्सेप्ट करो, नहीं तो मैं तुम्हारी बहुत अच्छी तरह से बजाने वाला हूँ। इसके बाद हमें एक अनाउंसमेंट सुनने को मिलती है कि सीएम पंक भी आने वाले हैं आने वाले Monday night raw के शो के ऊपर जो कि 25 मार्च को होने वाला है।
इसके
उसके बाद आज के शो का जो मेन इवेंट था वो था एक गॉन्टलेट मैच। तो सबसे पहले इस मैच को स्टार्ट करते हैं रिकोशेट वर्सेस जेडी मैकडॉनल्ड। उसके बाद यहाँ पर ब्रॉन्सन रीड आते हैं।
हैं
देन हमें यहाँ पर सैमी जेन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर सैमी जेन जो है वो एलिमिनेट कर देते हैं ब्रॉन्सन रीड को। देन मैच के बाद यहाँ पर ब्रॉन्सन रीड अटैक कर देते हैं सैमी जेन के ऊपर। उसके बाद शिंस्के नाकामुरा आते हैं।
हैं।
नाकामुरा भी यहाँ पर सैमी जेन को नहीं एलिमिनेट कर पाए, उल्टा यहाँ पर सैमी जेन ने ही एलिमिनेट कर दिया था शिंस्के नाकामुरा को।
तो
यहाँ पर जो फाइनल दो सुपरस्टार बचे थे वो थे Chad Gable versus Sami Zayn. और भाई ये दोनों ने इतना ज्यादा बढ़िया मैच दिया है ना, फाइव रेटिंग वाला मैच दिया है इन दोनों ने।
तो
यहाँ पर जो है वो एंकल लॉक में फंसा लेते हैं सैमी जेन को चैड गेबल।
डन
हमें यहाँ पर रोप ब्रेक देखने को मिल सकता है। उसके बाद सैमी जेन अपनी हलवा केक के लिए जाते हैं, लेकिन उसको फिर से वो रिवर्स करके एंकल लॉक में फंसा लेते हैं चैड गेबल।
तो
उस मैच की एंडिंग कुछ इस तरह से होती है कि चैड गेबल एक बार फिर से यहाँ पर सैमी जेन को फंसा लेते हैं अपने एंकल लॉक में।
लेकिन
भाई सैमी जेन यहाँ पर रोल अप के सहारे से पिन कर देते हैं चैड गेबल को और इस मैच के अंदर वो विक्ट्री कर लेते हैं। तो अब जो सैमी जेन है वो जा रहे हैं Wrestlemania 40 के अंदर गुंथर के अगेंस्ट उनकी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। तो भाई मैं आपको पर्सनली बताऊं, मुझे चैड गेबल के लिए पर्सनली काफी ज्यादा बुरा लग रहा है, क्योंकि भाई वो इतना लंबे टाइम से स्ट्रगल कर रहा है इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप जीतने के लिए। लेकिन फिलहाल Wwe ने जो मौका है वो दिया है सैमी जेन को।
लिए
देन यहाँ पर raw की एंडिंग से पहले गुंथर भी आ जाते हैं बैक स्टेज से बाहर। तो इस तरह से आज के Monday night raw की एंडिंग होती है। तो भाई मुझे तो काफी ज्यादा बढ़िया लगा आज का Monday night raw का शो। आपको कैसे लगा सभी लोग बताना जरूर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।
अगर।